स्टापलस का पॉपलर शो यह है महपते बंध होने चारा है शो छे सालों से लोगों के दिलों पर राज कर रहा था शो को जबरदस पॉपॉलारिटी में मिली लेकिन अब फाइनली शो का शटर डाउन होने वाला है ऐसे में इस बात से जहां शो के फैंस दुखी है तो वहीं के साथ साथ शो की पूरी स्टार कास्ट भी इमोशनल हो गई है जी हां धरसर शो की पूरी टीम ने कल सेट पर आखरी एपिसोड शूट किया लेकिन पैक अप के बाद कोई भी अपने आशो को रोक नहीं पाया सभी सेट पर काफी इमोशनल हो गए खासकर कि अगर बात करें रूही और इशिमा की तो ये दोनों तो सेट पर फूट फूट कर रोने लगी आप देखिए रूही का ये विडियो जिसमें वो अपने आसों को रोकने की पूरी कोशिश कर रही है लेकिन आसों है कि रोकने का नाम ही नहीं ले रही आपको बता दें कि ये वीडियो खुद अदिती ने अपने इंस्टेग्राम पर शेयर किया है इस वीडियो में अदिती ये है मौबते के सेट पर काफी रोती हुई नजर आ रही है अदिती ने इस वीडियो को शेयर करते हुए क्याप्शन में लंबा चोड़ा पोस्ट भी लिख डाला है अदिती लिखती है कि आज ये है मौबते के सेट पर मेरा आखरी दिन था विश्वास नहीं हो रहा कि ये खत्म हो चुगा है और कल से अब मुझे कॉल टाइम नहीं मिला करेगी अगर इस शो में मेरे सफर की बात की जाए तो ये खुबसूरत था मैंने इस शो की बदौलत काफी कुछ सीखा है इसी के साथ अदिती ने शो से जुड़े सभी कलाकारों और क्रू मेंबर्स का तहे दिल से शुक्रिया किया रूही के अलावा दिव्यांका और करन भी काफी एमोशनल हो गए हैं शो के बंध होने की बात से आपको बता दे कि कुछ दिल पहले ही करन पटेल ने अपने इंस्टेग्राम पर एक बेहद एमोशनल पोस्ट लिखा था इसके अलावा दिव्यांका भी अपने सोशल मीडिया पर शो के लिए एक एमोशनल पोस्ट लिखकर भाव उखो चुकी हैं और अभी हाली में उन्हें अपने सोशल मीडिया पर एक बार फिर से शो के लास डे की शूटिंग के तस्वीरे शेयर की हैं जिसमें उनकी और रमन की शादी दिखाई जा रही है और जो की कहानी के अगर बात करें तो फिलहाल शो में दिखाया जा रहा है कि रूही भला मा नहीं बन सकती गरवालों ने रोही के माना बनने की बाद उनके होने वाले पती और साथ से छुपाई है लेकिन मेकर्स ने शो की अब आगे हैपी एंडिंग प्लान की है ऐसे में शो के आखिर में आप यही देखेंगे कि रमन भला और इशिदा भला यानि दिव्यांका तिरपाठी की करन पठेल पंजाबी स्टाइल में शादी करेंगे वाले सीडियल तो बंद हो जाएगा लेकिन फैन्स यही उम्मीद कर रहे हैं कि उनके फेवरेट रमन इशिदा जल सी जल नए अवतार में लोटाएं फिलहाल तो कमेंट बॉक्स में आप भी बताईए कि आप यहे मोहबती को कितना मिस करने वाली हैं